एक एससी समुदाय से आने वाले शख्स हैं अमृतलाल, उनके घर पर yogi adityanath आज दोपहर का भोजन करेंगे, खाना खाएँगे दलित समुदाय के साथ और एक बड़ा संदेश देने की बीजेपी की तरफ से इसके जरिए कोशिश की जा रही है चुनावी राज्य उत्तर प्रदेश में, जहाँ पिछले दिनों हमने देखा किस तरीके से एक के बाद एक पिछड़ी जाति से जुड़े नेता बीजेपी से निकलकर समाजवादी पार्टी की ओर बढ़ते नजर आए। ये तस्वीरें आपके सामने हैं। yogi adityanath अमृतलाल जो एससी समुदाय से आते हैं उनके घर पर मौजूद हैं और देखिए किस सादगी के साथ पालथी मारकर बैठे हुए हैं योगी जी और खाने का मजा ले रहे हैं।
बिल्कुल, देखिए जमीन पर चटाई बिछी हुई है, चटाई पर बैठ के अमृतलाल भी मौजूद है उनके साथ बगल में बैठे हुए, और पत्तल में भोज करने अमृतलाल जो कि गोरखपुर के फर्टिलाइजर इलाके के झुनिया गेट के पास रहते हैं, वहां पर मुख्यमंत्री yogi adityanath दलित के घर भोजन करने पहुंचे हुए। संदेश देने की कोशिश है कि सरकार दलित के द्वार है, दलित के साथ बिल्कुल कंधे से कंधा मिलाकर खड़ी हुई है, उसके साथ उसके घर में भी मौजूद है।
विकास, ये डैमेज कंट्रोल हो पाएगा इससे? जिस तरीके से हमने देखा है एक के बाद एक पिछड़ी जातियों वाले मंत्री विधायक निकले हैं और कहीं ना कहीं कटघरे में योगी जी को खड़ा कर कर गए हैं, ये डैमेज कंट्रोल की कोशिश के तौर पर देखी जाएँगी तस्वीरें?
बिल्कुल, देखिए ये तस्वीरें इस वक्त तो डैमेज कंट्रोल के तौर पर देखी जाएँगी, लेकिन इस तरह की तस्वीरें लगभग हर साल एक दो बार आती हैं। बीजेपी के अध्यक्ष के तौर पर, गृह मंत्री के तौर पर अमित शाह भी जाते रहे हैं और अब yogi adityanath भी मुख्यमंत्री बनने के बाद हर साल तकरीबन एक दो बार वो दलित के घर खाना खाने जाते रहे। लेकिन चुनावी माहौल है और दलित और पिछड़े के नाम पर आठ से ज्यादा विधायक और मंत्री छोड़ चुके हैं साथ। ऐसी सूरत में इस, इस पूरी मुहिम को डैमेज कंट्रोल के तौर पर देखा जाएगा।
लेकिन जब भी इस तरीके की तस्वीरें आती हैं तो जो विरोधी हैं उनके निशाने पर भी बीजेपी और बीजेपी के वो नेता आ जाते हैं जो इस तरीके से चाहे दलित समुदाय हो या पिछड़ों के घर अगर जाकर खाना खाते हैं, कहते हैं कि साहब आप इंतजाम तो देखिए ना कि वहां पर खाना जो है वो किसी और परिवार के यहाँ से बनकर आता है और प्लेटें बर्तन अपने आते हैं। लेकिन इन तस्वीरों को अगर देखा जाए तो ना यहाँ वो रेड कारपेट जिसे लेकर अक्सर विरोधी घेराबंदी करते हैं योगी सरकार की, ना वो खास तरीके के बर्तन नजर आ रहे हैं। यहाँ तो एक चटाई बिछी हुई है जिस तरीके से आपने बताया और दर्शक देख भी रहे हैं, yogi adityanath आलती पालती मारकर बैठे हुए हैं और वो पत्तल है, पत्तल में खाना परोसा गया है और हाथ से योगी जी खाना खा रहे हैं। विकास,
बिल्कुल, और शायद विपक्ष के हमलों से ही ये सीख भी लिया गया है कि किस तरह से जब दलित के घर पहुंचना है, पिछड़े के घर पहुंचना है, तो कैसे खास इंतजाम ना दिखे, इस बात का भी ख्याल रखा जाए ताकि विपक्ष के निशाने पर ना आ जाए। और देखिए पिछड़ी जाति और उससे मिली जीत की सीटों का हम आंकड़ा आपके सामने दिखा रहे हैं। बीजेपी गठबंधन को 2014 में लोकसभा में यादवों के 27 फीसदी, कुर्मी कोहरी के तिरपन फीसदी, अन्य ओबीसी के इकसठ फीसदी वोट मिले थे और ये सीएसडीएस के हवाले से ये जानकारी हम आपके सामने रख रहे हैं। इसके साथ ही पिछड़े और उनसे मिली जीत बीजेपी में देखिए 10 फीसदी या 17 की 2017 के विधानसभा चुनाव।
नहीं, ये 2017 आ गया, वो 2014 लोकसभा था और ये 2017 विधानसभा चुनाव में हम दिखा रहे हैं आपको। विधानसभा चुनाव जिसमें बीजेपी का वोट प्रतिशत सहयोगियों का अगर साथ मिला लिया जाए तो करीब इकतालीस फीसदी था, लेकिन अगर जाति के हिसाब से देखा जाए तो सिर्फ 10 फीसदी यादव जिन्होंने बीजेपी गठबंधन को वोट दिया। लेकिन वहीं कुर्मी कोयरी देखिए, सत्तावन फीसदी कुर्मी कोयरी ने बीजेपी को वोट दिया और साठ फीसदी से ज्यादा जो अन्य पिछड़ी जातियां हैं उन्होंने बीजेपी को वोट दिया। और वहीं 2019 लोकसभा चुनाव जिसमें बीजेपी का वोट बढ़कर करीब पचास फीसदी पहुंच गया था, उसमें देखिए आप किस तरीके से कुर्मी कोयरी का परसेंटेज सामने निकल कर आता है, अन्य पिछड़ों का परसेंटेज सामने निकल कर आता है। और 2019 में तो जो यादवों का वोट था बीजेपी के खाते में वो भी बड़ा था। कुल मिलाकर जो पूरा समीकरण है उत्तर प्रदेश में जातिगत वो भी आपको दिखा रहे हैं, लेकिन बेहद महत्वपूर्ण ये तस्वीरें हो जाती हैं जिसमें yogi adityanath सीएम सिटी गोरखपुर में एक एससी समुदाय से जुड़े व्यक्ति के घर पर आलती पालती मारकर बैठे हुए हैं और हाथ से भोजन का मजा ले रहे हैं।
और देखिए यही खतरे की घंटी है बीजेपी के लिए। लोकसभा में ओबीसी का यादव का वोट फीसदी बढ़ता है बीजेपी के लिए, लेकिन विधानसभा में कम हो जाता है।
ABP News आपको रखे आगे।